ज़िंदगी जीने का दो तरीका है, एक है ग्राम्य जीवन, गांव का जीवन, और एक है शहरी जीवन, शहर का जीवन। ज़िंदगी लोग दो तरह से जीना चाहते हैं, एक जो गांव में लोग जीते हैं और एक जो शहर में लोग जीते हैं। लोग शहर क्यों जाते हैं? दो वजहों से शहर जाते हैं। एक, मजबूरी में, जब गांव में लोगों को रोज़गार नहीं मिलता, ऐसी हालत हो जाती है कि अब क्या खाएं, क्या करें, घर चलाना मुश्किल हो जाता है, तब लोग मजबूरी में काम की तलाश में शहर जाते हैं। लेकिन कई लोग, मैंने देखा है अपनी आंखों से, कई ऐसे भी लोग होते हैं जिन्हें गांव में खेत खेतों की कमी नहीं है, उसके पास अपना पैतृक पुरखों का दिया हुआ खेत है, पथार है, ज़मीन है, जायदाद है, फिर भी शौक़ से उन्हें गांव का जीवन पसंद नहीं आता है, सादगी पसंद नहीं आती है, उन्हें ऐशो आराम चाहिए, थोड़ा थोड़ा वो दिखावा चाहिए, नए तरीके से पहनावा चाहिए, नया तरीके से भोजन चाहिए। तो वो शहर की ज़िंदगी जैसे कि फ़िल्मों में दिखाया गया है, जब से फिर एक सी, सीरियल है, सी, सिनेमा है, उसमें एक डायलॉग है कि जब से ये सिनेमा आया है लोग हुतिया बनते जा रहे हैं। ठीक है, तो सिनेमा जो है, सिनेमा की वजह से लोग शहरी जीवन के प्रति जो है वो आकर्षित हो रहे हैं और इसकी वजह से लोग शहर जा रहे हैं। आजकल की तो लड़कियां भी डिमांड करती है कि जो लड़के शहर में रहेंगे उसी से शादी करेंगे। हाँ, ये ये लड़कियों के लिए सही भी है, क्योंकि गांव में लड़कियों पर इतनी ज़्यादा पाबंद लगाई जाती है, इतना ज़्यादा रोक टोक किया जाता है, समाज जो है उसको हर चीज़ पर टोकता है, तो इसके लिए ज़रूरी है, सही भी है कि लड़कियां शहर में रहना पसंद करती हैं, गांव में रहना पसंद नहीं करती हैं। तो गांव में भी कुछ सुधार की ज़रूरत है। तो गांव का जो जीवन है, गांव के जो जीवन जीने का तरीका है, तो मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर आपको सब चीज़ शुद्ध मिलेगा। वहाँ पर गांव में आपको पानी, शुद्ध पानी मिलेगा, एकदम भूमिगत जल, एकदम तरोताज़ा ठंडा पानी मिलेगा आपको, यहाँ की हवा शुद्ध मिलेगी, यहाँ पर आपको भोजन शुद्ध मिलेगा। अगर मेरे हिसाब से अगर आपको खाने पीने की दिक्कत नहीं हो रही है, आपको अपने उपचार की दिक्कत नहीं हो रही है, शारीरिक स्वास्थ्य की दिक्कत नहीं हो रही है, तो तो शारीरिक सुख जो दिखावे का सुख है, जो मान लीजिए मॉडर्न पहनावा, मॉडर्न खान पान, इस सब की वजह से दिखावे के लिए, शो ऑफ करने के लिए शहर जाना ज़रूरी नहीं है। लेकिन जो लोग मजबूरी में शहर जाते हैं उन्हें गांव की बहुत ज़्यादा याद आती है। वहीं पर ऐसे ही एक हमारे कवि थे जिनका नाम है केदारनाथ सिंह। इन्हें भी मजबूरी में शहर जाना पड़ा। शहर में जाकर के ये अध्यापक रहे, J N U J N U Jawaharlal Nehru university में ये पढ़ाते थे और इन्हें गांव की याद बहुत आती थी, इसलिए इनकी कविताओं में गांव का रचाव बसाव है, गांव के वो नज़ारे, वो दृश्य आपको इनकी कविताओं में दिखाई देंगे और गांव की यादें इनकी कविताओं में ताज़ा हो जाती हैं। तो इन्हें गांव का ही एक दोस्त जगरनाथ, जगर देखिए असली नाम जो है वो जगन्नाथ होता है, लेकिन गांव के लोग हैं, गांव का दोस्त है, इसलिए गांव में जगन्नाथ नहीं बोलता है, गांव में जगरनाथ ही बोलता है। तो इसलिए यहाँ पर इसका टाइटल जो है वो जगन्नाथ नहीं दे करके जगरनाथ दिया गया है। तो ये जगरनाथ जो है वो शहर में मिलता है और ये जो उससे हालचाल पूछते हैं, ये कविता हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा थोड़ा दो मिनट निकाल करके हम लोग केदारनाथ सिंह के बारे में समझ लेते हैं कि ये इनका जन्म जो है उन्नीस सौ बत्तीस यहाँ पर गलत दिया हुआ है, उन्नीस सौ चौंतीस होगा, ठीक है, नाइनटीन थर्टी फोर, सात जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस को इनका जन्म हुआ था, चकिया जिला बलिया उत्तर प्रदेश में। जब ये नौ साल के थे, ठीक है, या दस बारह साल के थे, तो फिर वहाँ पर जो है वो चकिया बलिया में ही बहुत बड़ा अंग्रेज़ों के द्वारा पुलिस थाने पर बहुत बड़ा हमला हुआ था और इसमें इनके पिताजी भी थे। इन्होंने अपनी आंखों से वो सारी चीज़ें देखी थी, उन हमलों को देखा था। तो वहाँ से ये आगे बढ़ते हैं और जब इस प्रकार का हमला हुआ, फिर भारत का विभाजन हुआ और कई लोग भारत छोड़ करके दूसरे पाकिस्तान चले गए, तो उन्हीं पुरानी बातों को याद करते हुए इन्होंने एक पीछे में, आपके किताब के पीछे में ही याद करते हुए इन्होंने एक व्यक्ति को याद करते हुए यहाँ पर लिखा है। ये देखिए, नूर मियां। ये जब भारत का विभाजन हुआ तब इनके बगल वाले नूर मियां कहीं चले गए, पाकिस्तान चले गए होंगे, कई लोग देश छोड़ के चले गए। तो ये कहते हैं कि तुम्हें नूर मियां याद है केदारनाथ सिंह? गेहूँ नूर मियां, गेहूँ कलर के नूर मियां थे, उनका जो शरीर था वो गेहूँ कलर का था, गोरा था। ठिगने नूर नूर मियां, छोटे छोटे कद के। तुम्हें याद है केदारनाथ सिंह, गेहूँ नूर मियां, ठिगने नूर मियां, रामगढ़ बाजार से सूरमा बेचकर सबसे अखीर में लौटने वाले नूर मियां, क्या तुम्हें भी याद है? क्या तुम्हें कुछ भी याद है केदारनाथ सिंह? जब ये बड़े हो गए तब उन्हें वो नूर मियाँ याद आ रहे हैं जो आखिर में बाजार से सूरमा बेच करके लौटते थे। तुम्हें याद है मदरसा, इमली का पेड़, इमाम बारा? तुम्हें याद है शुरू से आखिर तक उन्नीस का पहारा? क्या तुम अपनी भूली हुई स्लेट पर जोर घटाकर यह निकाल सकते हो कि एक दिन अचानक तुम्हारी बस्ती को छोड़कर क्यों चले गए थे नूर मियाँ? क्या तुम्हें पता है इस समय वे कहाँ हैं, ढाका या मुल्तान में? क्या तुम बता सकते हो हर साल कितने पत्ते गिरते हैं पाकिस्तान में? तुम चुप क्यों हो केदारनाथ सिंह? क्या तुम्हारा गणित कमज़ोर है? ये जुदाई का जो गम है, ये जो अपनों से जुदाई का गम है, ये गांव से जुदाई का गम है, उसको इन्होंने यहाँ पर उतारा है कि नूर मियां चले गए तो उनकी याद आ रही है उसके बारे में। चलिए अब हम लोग इनके बारे में पढ़ते हैं। आपके किताब में इनकी मृत्यु नहीं दी गई थी क्योंकि जब ये चैप्टर छपा था तब इन, इनकी मृत्यु नहीं हुई थी, लेकिन 2018 में इनकी मृत्यु, इनका निधन हो चुका है। शिक्षा जो है इन्होंने एमए किया है, पीएचडी की थी वाराणसी से, वाराणसी में रहे थे, वाराणसी का इन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। और इनके जो गुरु थे वो त्रिलोचन साहब थे, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा है। संप्रति इस वक्त जब यह किताब छपा था तब ये क्या कर रहे थे, तो भारतीय भाषा विभाग, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, जे एन जे एन यू बहुत प्रसिद्ध यूनिवर्सिटी है, नई दिल्ली से हिंदी के प्रोफेसर पद से ये सेवा मुक्त हुए और स्वतंत्र लेखन लेखन कर रहे थे। इनको सम्मान जो मिला है वो साहित्य अकादमी, कुमारन आशान कविता पुरस्कार, दयावती मोदी कविता पुरस्कार आदि इनको मिला है। कृतियाँ, इनकी इनकी जो कृतियाँ हैं, लेख हैं, वो अभी बिल्कुल अभी ज़मीन पक रही है, यहाँ से देखो, अकाल में सारस, उत्तर कबीर और अन्य कविताएं, बाघ कविता संग्रह है और बहुत लंबी कविता है बाघ, कल्पना और छायावाद, आधुनिक हिंदी कविता में बिंब विधान, मेरे समय के शब्द, आलोचना तथा शोध है ये। प्रतिनिधि कविताएं परमानंद श्रीवास्तव के द्वारा लिखी गई है, संपादित की गई है, जो राजकमल प्रकाशन से प्रकाशित हुई। बीसवीं सदी के छठे दशक में, मतलब 2050 के बीसवीं सदी 1950-60 के दशक में कविता लिखना प्रारंभ करने वाले केदारनाथ सिंह नई कविता आंदोलन के एक महत्वपूर्ण कवि के रूप में पाठकों के सामने आए। गंवई किसान जीवन और संस्कृति के टटके अछूते बिंबों के कारण उनकी पहचान शीघ्र ही एक समर्थ संभावनाओं वाले कवि के रूप में बना। इन्होंने गवई किसान के बारे में, किसानी जीवन के बारे में और संस्कृति का जो टटका अछूता बिंब जिसको किसी ने नहीं छुआ था, उस बिंब, उस दृश्य को, दृश्य की पहचान करके लिखने वाले ये कवि थे जिसको किसी ने टच नहीं किया था। इसकी वजह से, इसी की वजह से इनको एक समर्थ संभावना वाले कवि के रूप में ये उभरे। आठवें दशक में वे अपने पीढ़ी के प्रतिनिधि कवि के रूप में प्रतिष्ठित हुए। आज वे हिंदी के प्रमुख कवि हैं। आठवें दशक में 1980 में ये अपने पीढ़ी के प्रतिनिधि कवि, मतलब अग्रसर कवि के रूप में ये ये प्रतिष्ठित हुए। केदारनाथ सिंह कविता में सबसे ज़्यादा ध्यान बिंबों के निर्माण, बिंब मतलब एक छाया, एक एक प्रतिबिंब आपकी आंखों के सामने आ जाएगा, जैसे वो नूर मियां का प्रतिबिंब हमारी आंखों के सामने आ गया था। तो ये बिंबों का निर्माण करते हैं अपनी कविताओं में और कविता में उनके गतिशील नाटकीय रचाव पर जोर देते हैं। एक नाटक जैसा चलता रहता है, ऐसा लग रहा है कि घटनाएं घटती जा रही हैं। बिंबों द्वारा प्राय वे पाठक पर गहरा प्रभाव छोड़ते हैं तथा संपुंजित रूप में बड़े गहरे और व्यापक अर्थ संप्रेषित करते हैं। एक पूंजी के रूप में एक बहुत ही गहरा और व्यापक अर्थ ये संप्रेषित करते हैं, बिखेरते हैं।
अपनी बहुप्रचारित प्रसिद्ध लंबी कविता बाघ के बाद केदारनाथ सिंह ने इधर की कविताओं में संप्रेषण और सुगमता को लेकर अपना ध्यान अधिक केंद्रित किया है। संप्रेषण लोगों तक जल्दी पहुंचे और सुगमता सुगमता रूप से पहुंचे, कुछ ज़्यादा भारी भाषा का यूज़ इन्होंने अपनी कविताओं में नहीं किया है। इसके लिए उन्होंने बोलचाल और संवादों, बोलचाल और जैसे संवाद करते हैं, बात बातचीत करते हैं, उसी की सामान्य नाटकीय शैली का भरपूर उपयोग अपनी कविताओं में इन्होंने साधा है। महानगर में रहने, जीने और वहाँ के विषयों, कथ्यों का कविता में समावेश करते हुए भी अपनी मूल धरती गांव और वहाँ की ज़िंदगी को वे भूले नहीं हैं। और शहर में रहते हुए ऐसे भी हम बोल सकते हैं कि शहर में रहते हुए ये अपनी गांव को भूले नहीं हैं, लेकिन इन्होंने खुद ही कहा है कि मैं शहर में रहा इसलिए मैं गांव से इतना जुड़ पाया। जब कोई किसी अपने चहेते चीज़ से दूर होता है तभी उस चीज़ से, उस वस्तु से, उस व्यक्ति से, उस स्थान से वो इतना गहरे रूप से जुड़ पाता है। ठीक है, गांव हो या शहर, कस्बा हो या महानगर, सर्वत्र कवि परिवेश, चरित्र और संबंधों का एक ही सच देखता है। ये जो कवि हैं वो परिवेश, चरित्र और संबंध का एक ही सच देखता है, जहां उन पर समय और यथार्थ की मार पड़ती रहती है और वे उसे झेलते भुगतते अपने को बचाए रखने के संघर्ष में निरत है। यहाँ प्रस्तुत कविता जगरनाथ ऊपर कही बातों की तस्दीक सी करती है, इसको साबित करती है। ये जो कविता है जगरनाथ, जिसमें इंसान पर मार तो पड़ रही है, हालातों की मार तो पड़ रही है, समय और यथार्थ की मार तो पड़ रही है वो, लेकिन उससे लड़ता जा रहा है, लड़ रहा है। इसी के ऊपर ये कविता जगरनाथ कही गई है। जैसे कि यहाँ पर यहाँ पर इन्होंने ही लिखा है, पतंग उड़ा, पतंग में मग्न एक बच्चे को लिखा है, हिमालय किधर है। मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। उधर उधर उसने कहा, जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। पतंग से नज़र नहीं हट रहा है और बोल रहा है कि उधर उधर ही है हिमालय। मैं स्वीकार करूं, मैंने पहली बार जाना हिमालय किधर है। मैंने पहली बार जाना कि हिमालय उधर ही है जिधर उसका ध्यान है, लोगों का ध्यान है। मतलब वो इतना मग्न है उस पतंग में, उसमें खोया हुआ है कि उसे फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है कि हिमालय किधर है। अब देखिए ये कविता, बचपन का दोस्त शहर में मिलता है जिसका नाम है जगरनाथ, या फिर ये भी बोल सकते हैं, ये भी सोच सकते हैं, कवि के लिखने का भाव बहुत हो सकता है। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कवि अपने दोस्त किसी जगरनाथ से मिल रहे हैं, या फिर वो खुद ही जगरनाथ बने हुए हैं और वो खुद से ही पूछ रहे हैं, कैसे हो भाई मेरे जगरनाथ, कितने बरस बाद तुम्हें देख रहा हूँ, यह गुम्मट सा क्या उग आया है तुम्हारे ललाट पर। सर पे चोट लग गया और ऐसा लग रहा है कि कोई कुछ उग गया है, इतना बड़ा गुम्मट सा तुम्हारे ललाट पर क्या उगाया है। बच्चे कैसे हैं, कैसा है वह नीम का पेड़ जहां बंधती थी बंधती थी तुम्हारी बकरी।
जहाँ तुम्हारी बकरी बनती थी वो नीम का पेड़ कैसा है, वो बकरी कैसी है, क्या हाल है, बताओ थोड़ा हाल चाल बताओ। अब वो ऐसा लग रहा है कि वो जगरनाथ आंखों ही आंखों में इशारे में पूछ रहा है कि बताओ केदारनाथ सिंह तुम कैसे हो। तो ये अपने बारे में बताते हैं। मैं मैं तो बस ठीक ही हूँ, खाता हूँ पीता हूँ, बक बक कर आता हूँ क्लास में। यदि मिल गया समय तो दिन में भी मार ही लेता हूँ एक दो झपकी। पर हमेशा लगता है मेरे भाई कि कहीं कुछ गड़बड़ ज़रूर है, मतलब कुछ लग रहा है कि कुछ छूट सा रहा है, कुछ खो सा गया है, कुछ गड़बड़ सी हो गई है ज़िंदगी में। मतलब मैं बस ठीक ही हूँ, ज़िंदगी नहीं जी रहा हूँ, खाता हूँ पीता हूँ और बक बक कर आता हूँ क्लास में। और उसके बाद जो समय मिलता है उसमें ऐसा नहीं है कि मैं एंजॉय करता हूँ, मैं खुशियाँ मनाता हूँ, नहीं। अगर कुछ समय मिलता है तो मैं बस एक दो झपकी मार लेता हूँ। बोरिंग सी ज़िंदगी हो गई है शहर में, गांव थोड़ी ना है कि इतना रोमांच भरा ज़िंदगी रहेगा। ये शहर की बोरिंग ज़िंदगी को यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वो क्या करते हैं शहर में। खाता हूँ पीता हूँ, बक बक कर आता हूँ क्लास में, और अगर समय मिल गया तो एक दो झपकी मार लेता हूँ। पर हमेशा लगता है मेरे भाई कि कहीं कुछ गड़बड़ ज़रूर है, कुछ छूट सा गया है, कुछ मिस हो गया है, कुछ खो सा गया है। खैर पर छोड़ो, तुम कैसे हो, कैसा चल रहा है काम धाम? अरे वो अब उस ऊपर से ऐसी बातचीत के दौरान ऊपर से कुछ उड़ता चला चला जाता है। ये कहते हैं अरे वो उसे जाने दो, वह बनसुगों की पात थी जो अभी अभी उड़ गई हमारे ऊपर से। वह है तो है, नहीं है तो भी चलती ही रहती है ज़िंदगी। पर यह भी सच है मेरे भाई कि कई दिनों के बाद बनसुगों की पात उड़ रही थी। तो जैसे गांव में उड़ती है, तो गांव में जब बचपन में जब वो बनसुगों की पात, सुगों की पात जब उड़ती थी तो बच्चे उसके पीछे दौड़ते थे, रोमांचित हो उठते थे, खुश हो जाते थे, एकदम उसको देखने लगते थे। लेकिन यहाँ पर वो उसको ध्यान नहीं दे रहे हैं, वो बोल रहे हैं वो उसे जाने दो, छोड़ दो, वो तो बनसुगों की पात थी जो अभी अभी उड़ गई हमारे ऊपर से। वो है तो है, है तो ठीक ही है, और अगर वो नहीं भी है तो भी चलती रहती है ज़िंदगी, ज़िंदगी तो चलती ही रहती है। पर यह भी सच है मेरे भाई कि कई दिनों बाद यदि आसमान में कहीं दिख जाए एक हिलता हुआ लाल या पीला डैना तो बड़ी राहत मिलती है जी को। <laughs> लेकिन ऐसा भी है कि अगर बहुत दिनों के बाद आसमान में कोई डैना, पक्षी का नाम है, वो उड़ता हुआ आसमान में दिख जाए, कोई तोता दिख जाए तो बहुत राहत मिलती है। वो गांव का, गांव की याद ताज़ा हो जाती है, एक सुकून सा मिलता है देख करके। खैर, पर यह तो बताओ तुम्हारा जी कैसा है आजकल, तुम्हारा शरीर का स्वास्थ्य कैसा है? क्या उधर बारिश हुई थी? क्या शुरू हो गया है आमों का पकना? यह एक अजीब सा फल है मेरे भाई, सोचो तो एक स्वाद और खुशबू से भर जाती है पूरी दुनिया।
अब वो उसका हालचाल पूछ रहे हैं और अचानक से याद आता है कि क्या गांव में आम पकने शुरू हो गए। गांव में रहने वालों के जो आम का मौसम होता है, ओहो क्या मौसम होता है। गाछी कलम जंगल में जाते हैं लोग, आम किसी के पेड़ से गिरा हुआ है एकदम चुपके से उठा लेते हैं और वहीं पर खाना शुरू कर देते हैं। तो आम पकने का जो मौसम होता है, जो मज़ा होता है उस सीज़न का, लड़के तो गाछी में ही रहते हैं लगभग सारा दिन। मचान बनाया जाता है और मचान पर बैठ करके गप्पे हाँकते रहते हैं और बोतल में पानी रखते हैं ताकि आम जब गिरेगा तो खाएंगे और सीधा पानी से हाथ धो लेंगे। तो वो उसका जो स्वाद है, वो आम कितना मज़ेदार फल है जिसके स्वाद और खुशबू से पूरी दुनिया भर जाती है। अभी भी जब मैं आम खाता हूँ शहर में तो वो मुझे वही गांव की याद आ जाती है। पर यह क्या, तुम्हारे होठ क्यों फरक रहे हैं? तुम अब तक चुप क्यों हो मेरे भाई? ज़रा पास आओ, मुझे बहुत कुछ कहना है। अरे तुम इस तरह खड़े क्यों हो? क्यों मुझे देख रहे हो इस तरह? क्या मेरे शब्दों से आ रही है झूठ की गंध? मेरे भाई, अब होठ होठ जो फरफराता है इंसान का, वो दो स्थिति में फरफराता है। एक तो जब वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है, तमतमाया रहता है, तब होठ फरफराते रहते हैं। या फिर जब वो बहुत दुखी होता है, बहुत उदास होता है, रोने रोने को आता है, तब उसके होठ फरफराने लगते हैं। देखिएगा, जब आप रोने को रहेंगे तो आपके होठ फरफराने लगते हैं। तो अपने दोस्त से पूछते हैं कि तुम तुम्हारा होठ क्यों फरफरा रहे फरफरा रहे तुम चुप क्यों हो? ज़रा पास आओ, मुझे बहुत बातें करनी है गांव के बारे में। अरे तुम इस तरह खड़े क्यों हो? क्यों मुझे देख रहे हो इस तरह? इस तरीके से मत देखो, तुम्हारी नज़रों की तीर मुझे घायल कर रही है। क्या मेरे शब्दों से आ रही है झूठ की गंध? क्या लग रहा है तुम्हें कि मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मुझे गांव की याद आ रही है? क्या तुम्हें लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मैं तुम्हारा हालचाल पूछ रहा हूँ? क्या तुम्हें लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मुझे गांव से सचमुच इतना लगाव है? क्या तुम्हें ये लग रहा है कि अगर मुझे सच में लगाव है तो मैं मैं गांव क्यों नहीं गया या मैं गांव क्यों नहीं रह रहा हूँ गांव में? तो तुम्हें क्या मुझे मुझसे झूठ की गंध आ रही है? क्या तुम्हें लग रहा है कि शहर में रह करके मैं भी बदल गया हूँ? <laughs> लोग शहर में जाते हैं तो क्या तुम्हें झूठ की गंध आ रही है मेरे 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 शब्दों से? क्या तुम्हें जल्दी है कहीं जाने की? क्या जाना है काम पर? तो जाओ जाओ मेरे भाई, रोकूंगा नहीं, जाओ। मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा, काम पर जाने की जल्दी है तो जाओ। ये व्यस्तता दिखा रहा है शहर का कि एक बचपन का दोस्त एक बचपन के दोस्त से मिल रहा है और क्या मजबूरी है कि दोनों बैठ करके एक जगह बैठ करके थोड़ी देर बात नहीं कर सकते हैं। ये शहर में होता है, ये गांव नहीं है कि कोई मिल गया, क्या भाई क्या हाल है, तो बस लगे गप्पे हाँकने, लगे इधर उधर की बातें करने और लगे साथ में घूमे, कहाँ जा रहे थे, किस काम से जा रहे थे, उस काम को भूल करके चले गए अपने दोस्त के साथ मटर गश्ती करने। ये शहर में नहीं होता है।
तो ऐसा लग रहा है कि उसे काम पर जाने की जल्दी है, उसे व्यस्तता है, उसे ये भी लग रहा है कि सामने वाला जो दोस्त है वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि इतने दिनों बाद मिला है, तो क्या इससे पहले उससे मेरी याद नहीं आती थी? <laughs> क्या जाना है काम पर, किस बात की जल्दी है, तो जाओ जाओ मेरे भाई, रोकूंगा नहीं, जाओ जाओ। और इस तरह वो चला जा रहा था मुझे न देखता हुआ। ऐसा लग रहा था कि वो मुझे भूल सा गया है, या मुझसे गुस्सा है, या बहुत दुखी है, आखिर क्या बात है। वो चला जा रहा था मुझे न देखता हुआ, और उस न देखने की धार से मुझे चीरता फाड़ता हुआ मेरा बचपन का साथी जगरनाथ। और उसके न देखने की जो धार थी वो ऐसा लग रहा था कि मुझे चीर रहा है, मुझे फाड़ रहा है। शहर में रहने वालों की हालत बहुत, उनके उनके मन की जो वेदना होती है, उनका जो दुख होता है, वो वही समझ सकता है जो गांव को छोड़ करके शहर में रह रहा है। शहर में रहने वालों को वाकई में गांव की बहुत याद आती है, लेकिन जो मजबूरी में शहर में रह रहे हैं, जो मजबूरी में शहर में जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उनको इतनी फुर्सत नहीं है। गलती किसी की भी नहीं है ना, उसे उतनी फुर्सत है कि वो अपने दोस्तों के साथ बैठ करके हंसी मजाक करे, और ना शहर वालों को, शहर में जो रह रहे हैं उसे उतनी फुर्सत है कि वो गांव आए, गांव में रहे, गांव में गांव के लोगों से मिले जुले। वो तो आते हैं रौब दिखाने के लिए। कई लोग जो आते हैं देखिएगा, वो अपनी रौब दिखाने के लिए गांव आते हैं कि गांव वालों को दिखाते हैं कि देखो मैं कितना अमीर हो गया हूँ। दुख भी रहता है गांव के लोगों को। गांव की ज़िंदगी अलग है, तो शहर वालों को चाहिए कि अपनी रौब, अपना ये जो शहरीपन है, जो शहर का दिखावा है, वो शहर तक ही सीमित रखे। गांव में आकर के गांव में दिखाने की ज़रूरत नहीं है। गांव के लोग जिस प्रकार से जीते हैं, जो गांव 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 का जो माहौल है उसे बिगाड़ने की ज़रूरत नहीं है। जीने दो गांव के लोगों को गांव के हिसाब से, ग्रामीण जीवन के हिसाब से। तो ये गांव की व्यस्तता सब कुछ यहाँ पर प्रतिबिंबित हुआ है, दिखाया गया है कि कैसे लोग शहर में इतने ज़्यादा मशगूल हो जाते हैं, इतने ज़्यादा व्यस्त रहते हैं कि अपने दोस्तों से मिलने का भी वक्त नहीं होता। काम पर जाने की इतनी जल्दी होती है कि उससे बैठ करके बातें करने का भी समय नहीं होता है। ये शहर का जीवन है। ये जगरनाथ और केदारनाथ सिंह के का जीवन है, जहाँ पर जगरनाथ जो है वो एक गरीब आदमी है, इसलिए इसका नाम जगरनाथ है, जिसे काम पर जाने की इतनी जल्दी है कि वो केदारनाथ से बात नहीं कर सकता। और केदारनाथ एक वेल एस्टेब्लिश्ड एक शिक्षक हैं, पढ़ाने वाले प्रोफेसर हैं, जिन्हें समय तो है, इसलिए उनको इतनी याद आ रही कि वो बात करना चाह रहे हैं। इतनी ही तरफ शायद जगरनाथ के भी मन में हो, लेकिन वो अपनी तरफ जाहिर नहीं कर पा रहा है, बोल नहीं पा रहा है, शायद इसलिए इसके होठ फरफरा रहे हैं।
वो अपनी तरफ दिखा नहीं दिखा दिखा नहीं पा रहा है, वो अपना दुख दिखा नहीं पा रहा है, इसलिए इसके होठ तो फरफरा रहे हैं लेकिन इनके मुंह से कुछ शब्द निकल नहीं रहा है, क्योंकि इनको काम पर जाने की जल्दी है। तो यही फ़र्क है केदारनाथ और जगरनाथ में, जो शहर में दिखाई पड़ता है, जो गांव में पता नहीं चलता है, क्योंकि गांव में तो केदारनाथ भी सेम है, जगरनाथ भी सेम है, दोनों बैठ करके गप्पे हाँकते हैं, मटर गश्ती करते हैं, खेलते हैं, एंजॉय करते हैं, पके हुए आमों का मज़ा लेते हैं। आम का मौसम आ गया है, आप लोग भी आम का मज़ा लीजिए, लेकिन थोड़ा मज़ा मुझे भी दे दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा करके और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस प्रकार का वीडियो आपको चाहिए, हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है, लाइक कर दीजिएगा। ये सब करने से हमारे वीडियो का रीच बढ़ेगा। अगर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा तो Bihar Board क्लास, हर एक क्लास का आपको इंग्लिश का मिल जाएगा एक्सप्लेनेशन, हर एक चैप्टर का क्लास ट्वेल्थ तक का प्लेलिस्ट में जाकर के देखिए, इलेवन ट्वेल्थ का हिंदी भी मिल जाएगा, इंग्लिश भी मिल जाएगा, हर एक चैप्टर का line by line best explanation आपको मेरे चैनल पर मिलेगा। ऐसा मुझे विश्वास है कि ऐसा एक्सप्लेनेशन आपको कहीं नहीं मिलेगा। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.